इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Carbamide Forte Probiotics 30 billion CFU plus Prebiotics 100 mg शाकाहारी कैप्सूल एक स्वास्थ्य पूरक है, जो आंत के स्वास्थ्य और अच्छे बैक्टीरिया को संतुलित करने में मदद कर सकता है। इसमें अधिकतम लाभ के लिए प्रीबायोटिक्स के साथ प्रोबायोटिक्स शामिल हैं। ये बेहतर पाचन में मदद कर सकता है और गैस और आईबीएस से राहत दिला सकता है। कैप्सूल को प्रशीतन की आवश्यकता नहीं होती है और इसे शेल्फ पर संग्रहित किया जा सकता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, तीस बिलियन CFU और 16 प्रोबायोटिक स्ट्रेन। प्रत्येक कैप्सूल में 30 बिलियन CFU के साथ 16 सावधानीपूर्वक चयनित प्रोबायोटिक स्ट्रेन होते हैं, जो आंत के स्वास्थ्य, पाचन और प्रतिरक्षा के लिए फायदेमंद होते हैं। दो, Prebiotics प्रोबायोटिक्स के लाभों को बढ़ाने में मदद करते हैं। Prebiotics प्रोबायोटिक्स के लिए भोजन के रूप में कार्य करते हैं, जो न केवल प्रोबायोटिक्स को कैप्सूल में जीवित रखता है, बल्कि हमारे आंत में पहले से मौजूद प्रोबायोटिक्स को बढ़ने में भी मदद करता है। इस प्रकार प्रोबायोटिक कैप्सूल की तुलना में 20-30 गुना अधिक प्रभाव देता है, जिसमें Prebiotics नहीं होते हैं। Prebiotics के बिना कितने प्रोबायोटिक्स वास्तव में जीवित आंत तक पहुंचते हैं, ये संदिग्ध है। तीन, अधिकतम प्रोबायोटिक्स जीवित पेट तक पहुंचते हैं। विलंबित रिलीज कैप्सूल लंबे समय तक कैप्सूल में जीवित जीवों को पेट के एसिड से बचाते हैं और अधिक संस्कृतियां प्रदान करते हैं। चार, पाचन संकट को कम करता है और प्रतिरक्षा प्रणाली का समर्थन करता है। चूंकि 70% प्रतिरक्षा प्रणाली आंत में होती है, इसलिए अधिक अच्छे बैक्टीरिया जोड़ने से पाचन तंत्र में स्वस्थ बैक्टीरिया संतुलन का समर्थन करने में मदद मिलती है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।